भरे सदन में बिग बी की बीवी जया बच्चन ने फिर पार की मर्यादा उपराश्ट पती को उंगली देखा कर जताया गुस्सा तो भड़के लोगों ने लगा डाली एश्वेरा की सासू मा की क्लास जगडालू बीवी को 50 साल जھیलनी के लिए लोगों ने कर डाली अमिताब के लिए शोरय चक्र की डिमांड जी हां बिलकुल सही सुन रहे हैं आप सदी के महनायक अमिताब बच्चन के लिए सोशल मीडिया पर लोगों ने कर दी है शोरय चक्र की मांग और इसके पीछे की वज़ा सिर्फ एक है और वो है उनकी प्यारी बीवी यानी की जयाबच्चन और उनका गुसा वैसे तो इन दिनों जब भी जयाबच्चन सुर्खियों में चाती है तो उसके पीछे की सिर्फ एक वज़ा होती है और वो है उनका गुसाल मिजाज लोगों का ये गुस्सा फूटा है जयाबच्चन की एक और वीडियो पर और वो भी राज्य सभा सत्र के दौरान की इस वीडियो में जयाबच्चन सदन में चेर की और उंगली उठा कर कुछ कहती दिखाई दे रही है राज्य सभा में उस वक्त उपराश्ट्रपती जगदीब धंखड चेर पर नजर आ रहे है वीडियो में साफ दिख रहा है कि उपराश्ट्रपती और राज्य सभा के चेर्मेन जगदीब धंखड सीट से खड़े होकर सभी को अपनी सीट पर बैखने को कह रहे है इसी दौरान सामने से जया बच्चन गुजरती है और वो अपनी उंगली के इशारे से उपराश्टपती को कुछ कह कर गुसे में वहां से निकल जाती है इस दोरान जया ने उपराश्ट्र पती को क्या कहा ये साफ सुनाई नहीं दे रहा है लेकिन जया बच्चन किस हरकत की वचह से उनका ये वीडियो अब इंटरनेट पर खूब वाइरल हो रहा है सोशल मीडिया पर तो जबरदस्त बवाल मच गया है मर्यादा की सीमा पार कर चुकी नकरीली जया की लोगों ने क्लास लगाई है हद तो ये है कि लोगों ने स्ट्रोलिंग में जया के पती अमिता बच्चन को भी घसीट लिया है उपराष्ट पती को यो उगले दिखा कर धमकाने का जया का अंदाज लोगों को बिलकुल पसंद नहीं आ रहा है एक शक्स ने जया बच्चन को जार लगाते हुए लिखा है क्लासलेस और रूड एमपी है जया बच्चन कोई फर्क नहीं पड़ता कि अमिता बच्चन कितने भी बड़े अभिनीता है लेकिन फिर भी मुझे उनके लिए बहुत बुरा लगता है एक दूसरी यूजर ने जया बच्चन को एरोगेंट बताते हुए लिखा कि जया बच्चन एक बार फिर अपने एरोगेंट दिखाते हुए मर्याता की सीमा पार कर रही है सदन में कुछ लोगों ने जया बच्चन की तुलना टीनसी सांसदम हुआ मोहित्रा से भी कट डाली जया बच्चन किस हरकत पर मीम्स की भी बाड़ा गई है एक शक्स ने बच्चन बोल रहे है परंपरा प्रतिष्टा अनुशाशत हमारी बीवी में इनमें से कुछ भी नहीं है एक यूजर ने जया को झेलने के लिए बच्चन अंकल को भी देना चाहिए इस भयानक परिस्तिति को 50 साल झेलने के लिए वैसा ये पहली बार नहीं हुआ है जब जया बच्चन यूँ सदन में भड़की है वो कई बार अपना को साप पैप्स पर भी उतार चुकी है पिना अज्याज़त तस्वीरी खेशने के लिए वो पैपराजी को सरयाम झाड़ भी लगा देती है